पिएसे कनेक्ट मेडिया में आपका स्वागत है आज के मुख्य समचार कुछ इस प्रकार हैं UIDAI और IIT Bombay मिलकर विक्सित करेंगे टेचलेस बायोमेट्रिक सिस्टम भारतिय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण UIDAI ने भारतिय प्राधरगी के संस्थान Bombay, IIT Bombay के साथ एक समझाता ग्यापन पर हस्ताक्षर किया है हाथ मिलाने का मकसद है एक मजबूत टेचलेस बायोमेट्रिक क्याप्चर सिस्टम विक्सित करना समझाता ग्यापन के हिस्से के रूप में UIDAI और IIT Bombay क्याप्चर सिस्टम से जुड़े लाइवनेस मॉडल के साथ फिंगर्प्रिंट के लिए एक मोबाइल क्याप्चर सिस्टम बनाने के लिए संयुक्त रूप से अनुसंधान करेंगे टचलेस बायोमेट्रिक क्याप्चर सिस्टम एक बार विक्सित और चालू होने के बाद घर से चहरे के प्रमाडी करन की सुवधा के साथ साथ फिंगर्प्रिंट प्रमाडी करन की सुवधा भी उपलब्ध हो जाएगी यह उमीद की जा रही है कि नई प्रणाली एक बार में उंगलियों के कई निशान प्राप्ट कर लेगी और प्रमाडी करन की सफलता दर में और साहिता करेगी राजस्तान में भी अब दोड़ेगी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन प्रधानमंत्री दिखाएंगे हरी जंडी प्रधान मंत्री श्री नेन मोदी 12 प्राल 2023 को सुभ़ 11 बजे वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से राजस्तान की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस प्रेंड को हरी जंडी दिखाकर रवाना करेंगे यहाँ राजस्तान में चलने वाली पहली वंदे भारत एक्सप्रेस प्रेंड होगी और यहाँ ट्रेंड जेपुर से दिल्ली कैंट रेलवे स्टेशन के बीच चलेगी इस वंदे भारत एक्सप्रेस की नियमित सेवा 13 अप्रेल 2023 से शिरू होगी और जेपुर, अलवर और गुडगाओं में स्टॉप के साथ अज मेर और दिल्ली कैंट के लीग चलेगी कोईला मंत्राले करेगी संबाद मूलक सत्र का आयोजन, क्याप्टिफ और वानिचिक कोईला खानों के आवन्टियों के साथ होगी चर्चा देश की उज़ा जरूरतों को सुरिष्टत करने के बारे में कोईला मंत्राले 12 अप्रेल 2023 को नई दिल्ली में क्याप्टिफ और वानिचिक कोईला ब्लॉकों के आवन्टियों के साथ एक समवाद मूलक सत्र का आयोजन कर ला है इस सत्र में कोईला शेत्र को और अधिक आकर्शक बनाने के लिए कोईला मंत्राले द्वारा लागू किये गए महत्रवपूर्ण सुधारों का प्रदर्शन किया जाएगा और घरेलू कोईला उत्पादन का वस्तार करने, आयतित कोईले की मांग को कम करने तथा देश में कारववार को असान बनाने के सुधा के लिए सभी हितधार को से फीडबैक और सुझाप आमंद्रित करेगा GRSC ने वितवर्ष 2022 तेश के लिए 63 करोड रुपे का अंतरिम लाभांच भारत सरकार को सौपा लाभांच चित Garden Ridge Ship Builders and Ingenious Limited GRSC एक मिनी रतन श्रेनी, एक की रक्षा PSU और भारत की एक प्रमुख युद्पोत नर्मार कम्पनी है इसने अपनी शेयर धारकों को वितवर्ष 2022 तेश के लिए 63 करोड रुपे का अंतरिम लाभांच दिया है और 46.93 करोड रुपे का अंतरिम लाभांच शेक मानेने रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंको, कमोडोर, पी आर हरी आईयन, सेवा निवरत, GRSC Limited कोलकाता की अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक बारा नई दिल्ली में सौपा गया AAI और उबर ने यात्रियों की यात्रक को सुगम बनाने हेतु किये समझाता ग्यापन पर हस्ताक्ष एयरपोर्ट्स अथोर्टी ओफ इंडिया ने कभी AAI हवाई अड्डो पर यात्रियों को एफ अधारत, कार एग्रीग्रेटर, सुविधा प्रदान करने हेतु उबर के सा एक समझाता ग्यापन पर हस्ताक्ष किये हैं। सुनिश्चत करना है। एक शंखला भी प्रदर्शित की गई। PESB ने राइट्स लिमिटेट के निर्देशक विद के पद हेतु किया श्री कृष्ण गोपाल अगरवाल का चैन। सार्वजिनिक पुद्बन चैन बोड PESB ने 10 अप्रेल 2023 को सोंवार को मिनेरत्र कमपनी राइट्स लिमिटेट के निर्देशक विद के पद हेतु श्री कृष्ण गोपाल अगरवाल का चैन किया। बर्तमान में वे राइट्स लिमिटेड में ही महाप्रबंध के पद पर कारवरत। रोजगार मेली के तहट सरकारी विभागों और संगठनों में भरती हुए 71,009 नियुक्त कर्मियों को नियुक्ति पत्र देंगे पियें। प्रधान मंत्री श्री नरीन मोधी 13 अप्रयाल 2023 को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के महाद्यव से करीब 71,009 नियुक्त कर्मियों को नियुक्ति पत्र वित्रित करेंगे। इस अवसर पर प्रदान मंत्री नव नियुक्त कर्मियों को नियुक्ती पत्र प्रदान करने के बाद संबोधिन्द भी करेंगे यह रोजगार मेला रोजगार सरजन को सर्वोच प्राथमिक्ता देने की प्रधानमंत्री की प्रतिबधता को पूरा करने की दिशा में एक कदम है ऐसे ही तमाम खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भुले तथा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें थैंक यू